नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 12 Jun 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी बुधदेव को नमन कर चलिए राशिफल का कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज बुधवार है, ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष की आज षष्ठी तिथि है, जो रात्रि सात बजकर के सोलह मिनट तक है और इसके पश्चात सप्तमी है। मघा नक्षत्र है, हर्षण योग, कौलव करण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज सिंह राशि में रहेंगे और राहुकाल दोपहर बारह बजे से दोपहर एक बजकर के तीस मिनट तक का होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य राहुकाल में प्रारंभ नहीं करना चाहिए। बात बनेगी अवश्य, एक बार आपको आजमा कर देखना होगा। आज एक अद्भुत जानकारी आपको देने वाला हूं। आपकी जन्म कुंडली का ऐसा भाव जो आपके जीवन काल में संकटमोचन बन सकता है आपके लिए। कौन सा है वो भाव? दिव्य महाप्रयोग बेहद दिव्य है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, साथ ही साथ 17 जून दिन सोमवार के मुहूर्त की भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। मंगल मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं गुरु बुध सूर्य और शुक्र ये चार ग्रह युति बनाकर वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं। चंद्रमा आज सिंह में है। ये चंद्रमा शनिदेव की दृष्टि से दृष्ट होने से विष योग का निर्माण कर रहे हैं, केमद्रुम योग का भी निर्माण कर रहे हैं। मंगल सिंह का नवम पंचम योग बन रहा है, तो वहीं चार ग्रहों से केंद्र का संबंध बन रहा है, जिसमें गुरु के साथ और शुक्र बुध के साथ तीन तीन तरह से गजकेसरी योग केंद्र संबंध के कारण बन रहा है। तो वहीं जो है शनिदेव कुंभ में और राहु मीन में, केतु को जैसा कि आप जानते हैं कन्या में है। प्रिय दर्शकों, गोचर कुंडली में आज जो चंद्रमा का संचरण है वो केतु के नक्षत्र में है। तो केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण और बुधवार, सौम्यवार, कैसा रहने वाला है ये दिन आपके लिए? कौन सी राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है। देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का जो संचरण है आज केतु के नक्षत्र में और सौम्यवार बुधवार का दिन, कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए। मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए किस ग्रह के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं आप? कौन सा वो स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं? इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 17 जून दिन सोमवार, नामकरण, व्यापार आरंभ करने का मुहूर्त मिल रहा है, तो वहीं आभूषण निर्माण, हल प्रवण, वृक्षारोपण, नौकरी ज्वाइन करनी है उसका मुहूर्त, आवेदन पत्र लिखना है ऑनलाइन या ऑफलाइन उसका मुहूर्त, औषधि निर्माण का मुहूर्त। प्रिय दर्शकों गौर करिए, कल मैंने दिव्य महाप्रयोग में आपको औषधि निर्माण के लिए एक स्थिति बताई थी, चंद्रमा के नक्षत्र की चर्चा की थी। ये भी एक औषधि निर्माण का मुहूर्त होता है, लेकिन वो जो निर्माण है वो एक तरह से स्वयं करने की विधि थी वो, और उसमें स्वयं करना था। बाकी औषधि निर्माण अगर आप स्वयं करना चाहते हैं तो कर सकते हैं अपने वैद्य से, होम्योपैथी इत्यादि से, और या फिर इस औषधि निर्माण वाले मुहूर्त में जाकर के अपने वैद्य को पहले से कह करके रखिए, सेवन का नहीं निर्माण का मुहूर्त है, तो अपने वैद्य से कह करके या होम्योपैथ के डॉक्टर उनसे कह कर, क्योंकि अंग्रेजी अंग्रेजी दवाइयाँ तो ऑलरेडी बनी बनाई आती हैं, तो होम्योपैथ की दवाइयाँ बनी बनाई ही आती हैं, लेकिन उसमें थोड़ा मिक्स वगैरह कर लेते हैं तो एक तरह से निर्माण हो जाता है। शब्द है निर्माण, निर्माण होना चाहिए कुछ। वाहन क्रय करना चाहते हैं और पश्चिम दिशा की यात्रा, ये सभी कार्य हो सकते हैं प्रातः नौ बजकर के सैंतीस मिनट से ग्यारह बजकर के पचास मिनट के बीच सिंह लग्न में। दिव्य महाप्रयोग की ओर लेकर के आपको चलूं उससे पूर्व बता दूं, यदि आपकी दिलचस्पी ज्योतिष शास्त्र में है, ज्योतिष सीखना चाहते हैं, ज्योतिषी बनना चाहते हैं, ऋषियों की इस महान विद्या से औरों का कल्याण करना चाहते हैं, जन कल्याण करना चाहते हैं, अपने खुद का भला करना चाहते हैं, अपने परिवार का भला करना चाहते हैं, तो ये आपके लिए बेहद आसान हो जाएगा। यहाँ ऊपर एक लिंक देखिए, एक प्लेलिस्ट है ओनली एस्ट्रोलॉजी नाम से। इस प्लेलिस्ट के सभी वीडियोज एक एक करके देखिए और विश्वास मानिए आप ज्योतिषी बन जाएंगे।
चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। प्रिय दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र के मर्मज्ञ कहते हैं कि जन्म कुंडली के जिस भाव पर केवल और केवल शुभ ग्रह की दृष्टि हो, किसी भी पाप ग्रह की दृष्टि उस भाव पर न बनती हो, चाहे वो भले पाप ग्रह की राशि हो, ध्यान से सुनिए कि चाहे वो भले पाप ग्रह की राशि हो, परंतु उस भाव पर केवल शुभ ग्रह की दृष्टि हो तो वो भाव आपके जीवन काल में आपके लिए संकट मोचन बन जाएगा। जब जब आप अपने जीवन काल में किसी विशेष परेशानी में पड़ेंगे तो उस भाव से संबंधित जो भी रिश्तेदार होगा उस रिश्तेदार की मदद लीजिए। वो रिश्तेदार आपके जीवन काल में आपको परेशानियों से उबारने वाला होगा। ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। एक उदाहरण से देखते हैं जन्म कुंडली के दसम को। चलिए मान लेते हैं आपकी जन्म कुंडली के दसम भाव पर शुभ ग्रह की दृष्टि है, किसी भी पाप ग्रह की दृष्टि नहीं है। तो ये तो जानते हैं कि ये पिता ही हैं आपके और सीधी सी बात है आपके लिए मददगार होंगे। पर ध्यान से सुनिए, ये विषय होता तो मैं नहीं इस पॉइंट को उठाता। मान लीजिए आपकी कुंडली में सूर्य पीड़ित है, कुंडली में सूर्य पीड़ित है। हमारी चर्चा क्या थी कि जिन जन्म कुंडली के जिस भाव पर, यहां चर्चा केवल भाव की थी, भाव कारक की नहीं। अब मान लिया जाए कि आपकी कुंडली में सूर्य पीड़ित है, जैसे शनि से युत हैं या शनि से दृष्ट हैं। अब मैं अगर ये कहता हूं कि आपके दसम भाव पर अगर शुभ ग्रह की दृष्टि है तो आपके पिता ही आपके लिए जीवन काल में जब जब आप परेशानी में पड़ेंगे आपके लिए संकट मोचन का काम करेंगे, आपके लिए वो सबसे ज्यादा मददगार होंगे। तो आप कहेंगे कि भाई मेरा तो उनसे रोज अनबन बना रहता है। जी हाँ, ये अनबन होता है इसलिए क्योंकि सूर्य पीड़ित है, परंतु वो भाव अगर पीड़ित नहीं है तो विश्वास मानिए कि जब जब आप मुसीबत में पड़ते होंगे, ये बताने की भी आवश्यकता नहीं। वैसे तो ये उदाहरण पिता का था इसलिए बहुत ज्यादा विचारणीय है नहीं, क्योंकि पिता से ज्यादा और करीबी कौन हो सकता है आपके हित की सोचने वाला। आप किसी और को ले लीजिए। मैं कमाल की बात बताता हूं, आपके जन्म कुंडली के नवम भाव में, नवम भाव पर यदि शुभ ग्रह की दृष्टि है, किसी पाप ग्रह की दृष्टि नहीं है, तो बस यूं समझ लीजिए कि जब जब आप किसी मुसीबत में पड़ेंगे, आपके गुरु, आपको धर्म का ज्ञान देने वाला कोई हो सकता है। आजकल ज्योतिष भी अपने आप में एक ऐसी विधा है जिससे लोगों की मदद की जाती है। तो आप यूं समझ लीजिए कि जब जब आप किसी मुसीबत में पड़ेंगे अपने गुरु से जाकर के परामर्श कर सकते हैं। आपके गुरु आपकी मदद करने वाले, आपको परेशानियों से बाहर निकालने वाले होंगे। ये उदाहरण था बाहरी, घर से बाहर। वैसे ही जन्म कुंडली का तीसरा भाव है, चौथा भाव माँ का है, तीसरा भाव भाई बहन, ग्यारहवां भाव बड़े भाई बहन, हर भाव, छठा भाव आपके मामा का है, आठवां भाव आपके ससुराल का है। उदाहरण से समझिए कि आठवें भाव पर केवल शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ रही है। अब आप अपने जीवन काल में किसी भयंकर मुसीबत में पड़ गए हैं। अब गौर करिए, अगर अष्टमेश पीड़ित है, अगर आपका अष्टमेश पीड़ित है तो संभव है कि ससुराल से आपकी न बनती हो।
आप ससुराल से अपना ज़्यादा संबंध अच्छा न रखते हो, पर अगर आप किसी मुसीबत में पड़ेंगे तो ससुराल की तरफ भागिएगा। कहने का तात्पर्य आपको एक बार प्रयास करके आजमा कर देख लेना चाहिए, आपका ससुराल आपके लिए सहयोगी हो जाएगा। अब यहाँ ये ध्यान रखिए कि इस सूत्र में वो भाव नहीं आएंगे जिस भाव पर पाप ग्रह की भी दृष्टि है। यानी शुभ ग्रह की, भाई जन्म कुंडली में गुरु हैं, जन्म कुंडली में बुध हैं, जन्म कुंडली में चंद्रमा है, जन्म कुंडली में शुक्र हैं, ये चार शुभ ग्रह हैं। अब इसमें से दो ग्रहों के बारे में आप जानते हैं, ये दो ग्रह एक चंद्रमा हैं जो पक्ष विशेष में पापग्रह और शुभ ग्रह बनते हैं, और बुध को अगर देखें तो अगर किसी पापग्रह के साथ युति में हो तो वो पापग्रह, तो बुध अगर पापग्रह के साथ युति में होगा तब तो फिर सवाल ही नहीं उठता है कि हम बुध की गणना करेंगे, क्योंकि बुध जब किसी पापग्रह के साथ युति में होगा तो केवल पाप प्रभाव में नहीं होगा। इस सूत्र को समझिए, सूत्र कहता है केवल शुभ ग्रह की दृष्टि होनी चाहिए। तो बुध जब पापग्रह के साथ युति में होगा तो बुध के पास सिर्फ एक ही दृष्टि है, सातवीं दृष्टि। तो जिस भाव पर इनकी दृष्टि होगी उस भाव पर पापग्रह की भी दृष्टि होगी, तो यह सूत्र ही समाप्त हो जाता है। तो बुध पर ध्यान रखना होगा। बात आती है गुरु की और शुक्र की। ये आपको देख लेना है कि ये दोनों कैसी स्थिति में और कहां दृष्टि डाल रहे हैं। गुरु के पास विशेष दृष्टियां भी हैं, नौवीं पांचवीं दृष्टि भी वो डालते हैं। मुद्दा ये नहीं है कि सातवीं दृष्टि, नौवीं पांचवीं दृष्टि से भी बात बनेगी, बस उस भाव पर किसी पापग्रह की दृष्टि नहीं होनी चाहिए। संभवतः वो भाव पति पीड़ित भी हो, भाव पति, तो हो सकता है उस रिश्ते के साथ आपके नोक झोंक होते हों, परंतु उस भाव से जो रिश्ता जुड़ा हुआ है वो रिश्ता आपके लिए बहुत सहयोगी भी होगा, बहुत सहयोगी। एक उदाहरण से देखिए तो षष्ठेश मान लीजिए शनिदेव हैं, षष्ठेश मान लीजिए शनिदेव हैं, तो आपके मामा के साथ, मामा से आपको सहयोग मिलने वाला है। अब षष्ठेश यदि पीड़ित हो, शनिदेव ही पीड़ित हो किसी कारण से, तो हो सकता है जो आपके वर्कर हो, जो आपके साथ काम करने वाले नीचे के सहकर्मी हो, उनसे आपका नहीं बनेगा, लेकिन छठवां भाव मामा का है तो मामा से सहयोग आपको मिलेगा। आप आजमा लीजिएगा। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज पंचम में है और ये चंद्रमा आज केतु के नक्षत्र में और आप स्वयं मंगल के प्रभाव में है, तो ये बहुत अच्छी बात है। पंचम का चंद्रमा और वो भी मंगल के प्रभाव में है आप, बहुत बढ़िया। आज एक काम करिए, पहले तो आप गणेश जी के मंदिर में जाकर के गणेश जी को मीठे पान का एक बीड़ा अर्पित करवाइए और साथ ही साथ लाल चंदन का टीका अपने माथे पर अवश्य लगाइएगा। शहद खाली पेट प्रातःकाल मधु का सेवन खाली पेट जरूर सेवन करिएगा, बस जल्दबाजी नहीं करनी है, इससे धनहानि होगी। बाकी कार्यस्थल पर काम आपके सारे बनेंगे, साथ के लोगों से सहयोग मिलेगा। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से भी दिन बहुत बढ़िया है।
और कोई बड़ा निवेश इत्यादि करने की सोच रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं। लापरवाही के साथ कोई काम नहीं करना, इससे नुकसान होगा। भाग्य का साथ बिल्कुल आपको मिलने वाला है, भाग्य के सहारे आपके सारे काम बनेंगे, बस लापरवाही से भाग्य का साथ भी नहीं मिल पाएगा। जीवन साथी के साथ अच्छा समय बीतने वाला है। जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने की सोच रहे हैं तो जाइए। और विद्यार्थी आलस्य का त्याग करें, तब जाकर के सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य को लेकर के जरा सचेत रहना होगा। लकी अंक दो और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश अवश्य करिए। वृषभ के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज चतुर्थ में है और ये चंद्रमा केतु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं, राहु के प्रभाव में हैं आप। पहले तो माता के स्वास्थ्य का ख्याल रखना होगा। प्रातःकाल स्नान से पूर्व चार तेज पत्ता आपके घर के मसाले में आपको मिल जाएगा। अपने सर से क्लॉकवाइज घुमा करके घर के बाहर दक्षिण या पश्चिम दिशा की ओर जाकर के डाल आइए। और माता के स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखिए। माता की कही बात को मानिए, सबसे मुस्कुरा करके मिलिए, तभी जाकर के आपको फायदा होगा। कारोबारियों की बात करूं तो कारोबारी के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बहुत अच्छा तो नहीं कहूंगा, हालांकि आपके काम बनेंगे। कार्यस्थल पर लगातार आपको कोशिश करते रहनी होगी। कोई भी महत्वपूर्ण फैसला बहुत सोच समझ करके करिए। और व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से है दिन लाभ देने वाला, पर सावधानी बरतनी होगी। वाहन चलाते समय तनिक भी लापरवाही मत करिएगा। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है, विचार अच्छे से करिएगा। बाकी विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी सफलता के लिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कफ जन्य रोग, गले से संबंधित कोई परेशानी और माता के स्वास्थ्य का विशेष ख्याल आज आपको रखना है। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। निवेश आप ना करें। मिथुन के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का राशि से आपके तीसरे का संचरण, केतु के नक्षत्र में चंद्रमा सूर्य के विशेष प्रभाव में है। आप आज आदित्याय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात् इस मंत्र का 21 बार जप कर लीजिएगा। अपने गुस्से पर नियंत्रण रखिएगा, अपनी ऊर्जा का सही ढंग से इस्तेमाल करिए। फिर देखिए, जरूरत पड़ने पर झुक जाने में कोई बुराई नहीं है। और इसी आत्मविश्वास के साथ कि नहीं मुझे मिलजुल करके अपना काम निकाल लेना है, फिर देखिए मन बना करके निकलिए, सारे काम बनेंगे, बल्कि बिगड़े काम भी बनेंगे। मेहनत से पीछा मत छुड़ाइए, मेहनत करिए, सफल रहेंगे। कार्य क्षेत्र में किसी भी तरह का विवाद न हो, इस बात का विशेष ख्याल रखिएगा। कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं, कर सकते हैं। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। व्यवसायिक दृष्टिकोण से दिन सफलता प्रदायक है और व्यर्थ के व्यय से आपको बचना होगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से भी आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। प्रेमी से सम्मान प्यार मिलेगा, तो ही मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों को आसानी से सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में थकान और आलस्य थोड़ा हो सकता है, काम अधिक होने के चलते, वैसे कोई परेशानी नहीं है। लकी अंक आपके लिए आज आठ, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। और निवेश भी आप करिए।
कर्क के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज दूसरे में चंद्रमा केतु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। आप स्वयं चंद्रमा के प्रभाव में हैं। प्रातःकाल स्नान से पूर्व पश्चिम दिशा की ओर कम से कम 27 पग चलिएगा, अच्छा रहेगा। चंद्रमा और जागृत हो जाएगा और विचारों में उत्पन्न हो रहे परिवर्तन शांत होंगे। स्थिर मन से जब काम करेगा तो अवश्य ही आपको लाभ होगा। बाकी कार्यस्थल पर दिन आपका बढ़िया है तो वही विपरीत का विशेष सहयोग आपको प्राप्त होगा। विपरीत के प्रति आकर्षण भी खूब जाना ज्यादा होने वाला है। कुल मिलाकर के आज का दिन आपके लिए बढ़िया है। साझेदारी में अगर काम करते हैं तो फायदा मिलेगा। व्यापारियों को व्यापार में लाभ मिलने वाला है। अच्छा है दिन, तो इसका फायदा उठाइए। कोई बड़ा फैसला करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा और मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों को भी आसानी से सफलता मिलने वाली है। श्रेष्ठ परिणाम ला करके दे रहा है दिन। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो वैसे स्वास्थ्य में कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। स्वास्थ्य भी आपका ठीक है। खान पान पर विशेष ध्यान दीजिएगा। मद्यपान, मांसाहार जैसी चीजों से जितना हो सके दूरी बना करके रखिएगा। लकी अंक आपके लिए आज तीन है। लकी कलर आपके लिए आज जामुनी है। निवेश आप अवश्य करिए। सिंह के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि पर प्रभाव, केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण बुध के प्रभाव में है। बहुत बढ़िया। गणेश जी के मंदिर में जाकर के गणेश जी का दर्शन करिए। मीठे पान का बीड़ा गणेश जी को अर्पित करिए। आमदनी में वृद्धि होगी। पारिवारिक जीवन में कोई परेशानी थी वो दूर होगी। हर क्षेत्र में सफलता आपको मिलने लगेगी। बाकी बढ़िया है दिन, जहां भी रहेंगे मान सम्मान तारीफ आपकी होने वाली है। खुशियों में आपकी वृद्धि होने वाली है। कार्य क्षेत्र में कोई बड़ी जिम्मेदारी आपको मिलेगी, कोई बड़ी उपलब्धि आपके नाम होगी। और सबसे बड़ी बात, जहां भी रहेंगे आप आज लोगों का ध्यान आकर्षित करने वाले हैं। परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा। कारोबारियों के लिए दिन बढ़िया है। व्यस्तता थोड़ी ज्यादा रहेगी पर लाभ मिलेगा। बिना सोचे समझे बोलना, हर बात पर टीका टिप्पणी करना ठीक नहीं है। प्रेम संबंध के मामले में दिन बढ़िया है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो करिए। और विद्यार्थियों के लिए भी समय आज बढ़िया रहने वाला है, सहयोग मिलेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य के मामले में भी कोई विशेष परेशानी नहीं है। हाँ, जोड़ों के दर्द से अगर परेशानी थी तो उसको लेकर के जरूर ध्यान दीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज एक और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश आप अवश्य करिए। बात कन्या की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज बारहवें में होना, केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है, राहु के प्रभाव में है। आप थोड़ा सजग रहना होगा, सचेत रहना होगा। प्रातःकाल स्नान से पूर्व चार तेज पत्ता लेकर के अपने सर से क्लॉकवाइज घुमा करके घर से बाहर दक्षिण या पश्चिम दिशा की ओर जाकर के डाल आइए। बहुत सोच समझ करके काम करना होगा, धैर्य के साथ काम करना होगा। और सबसे जरूरी बात, किसी भी तरह के गैर कानूनी काम का हिस्सा मत बनिएगा, नहीं मुसीबत में पड़ जाएंगे। संयम के साथ आपको काम लेना होगा, तभी जाकर के आप सफल होने वा-, सफलता पाने वाले हैं। कार्य क्षेत्र में देखा जाए तो सावधानी बरतनी होगी। जो भी कार्य करिए पूरी पारदर्शिता के साथ करिए, आज झूठा आरोप लगेगा। बड़े फैसले जो भी हैं, आप जो भरोसेमंद लोग हैं आपसे उनसे सलाह मशवरा करके ही लीजिए। बाकी कार्य क्षेत्र में कार्य ज्यादा रहने वाला है, दिन मेहनत भरा है और आपको मेरी सलाह यही कि मेहनत से जी नहीं चुराना है। पिता के साथ संबंध यदि देखा जाए तो ठीक है। हालांकि एक बात आपको बता दूं कि पिता के साथ संबंध में भी किसी न किसी बात को लेकर के उलझन होते दिखाई पड़ रही है, मतभेद होगा। हालांकि अच्छी बात यह है कि अगर आपको मैं पहले सलाह दे रहा हूं तो यही कहूंगा पिता का सम्मान करिएगा। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं या कोई बड़ी खरीदारी करने की सोच रहे हैं तो ऐसा कोई भी फैसला लेने से पहले आज जो भी आपके शुभचिंतक हैं उनसे राय मशवरा करिए। ऐसे किसी फैसले के लिए दिन ठीक नहीं है। और खर्च पर भी अपने नियंत्रण रखिए। बात अगर आपके लव लाइफ की आए तो यहाँ भी थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही है, प्रेम संबंध में परेशानी दिखती है। विद्यार्थियों की यदि बात करें तो मेहनत थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी सफलता के लिए। और स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट जन्य रोग की संभावना दिखाई पड़ रही है। लकी अंक आपके लिए आज छह है और लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू। निवेश ना करें। तुला के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके लाभ में केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है और ये चंद्रमा और आप स्वयं चंद्रमा के प्रभाव में। प्रातःकाल स्नान से पूर्व पश्चिम दिशा की 27 पग कम से कम यात्रा कर लीजिएगा। आर्थिक दृष्टिकोण से दिन और बढ़िया हो जाएगा, अनुकूल हो जाएगा। रिश्तों में कहीं कोई अनबन चली आ रही थी वो अनबन दूर होगी। बाकी कार्यस्थल पर देखें तो दिन बढ़िया है, कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी आपको मिलने वाली है, बस आपको तैयार रहना होगा। आज के दिन के लिए मूल मंत्र है, जो भी चुनौती आपके सम्मुख आए उस चुनौती को स्वयं आगे बढ़कर के स्वीकार करिए। जो भी मौका आपको मिले उस मौके को अवसर समझ करके स्वीकार करिए, आगे बढ़िए। पीछे हटना आज आपके लिए ठीक नहीं है, बस आगे बढ़ते चले जाइए। व्यापारियों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा, व्यापार में सफलता मिलने वाली है। तो वहीं धन प्रदायक है दिन। किसी भी प्रकार की प्रतिद्वंदिता में मत पड़िएगा, जोश में आकर के होश मत गवाइएगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। और हाँ, लव लाइफ में यदि कहीं कोई गलतफहमी उत्पन्न हो गई थी तो उसे दूर करने का प्रयत्न करिए। बाकी दाम्पत्य जीवन आपका पूरी तरह से सुखमय दिखाई पड़ रहा है। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से देखें तो प्रेम संबंध के मामले में भी अनुकूलता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो कोई परेशानी नहीं। हाँ, पिता के स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ी चिंता बढ़ेगी। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आप अवश्य करिए। बात वृश्चिक की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज दसम में संचरण, केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है, सूर्य के प्रभाव में है आप। सूर्य गायत्री आदित्याय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्, इस मंत्र का 21 बार जप अवश्य करिएगा। विशेष करके यदि किसी सामाजिक कार्य से जुड़े हुए हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है, सफलता प्रदान कराने वाला है। अपना व्यवहार जितना हो सके अधिक से अधिक सकारात्मक और सहयोगात्मक बना करके रखिएगा। नौकरी करने वालों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। नई नौकरी का प्रस्ताव आपको मिलने वाला है। तो वहीं कार्यस्थल पर भी आज का दिन बहुत बढ़िया है, आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। तो वहीं कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे तो कर सकते हैं। पूर्व से चली आ रही कोई समस्या, कोई उलझन थी वो सुलझने वाली है। कुल मिलाकर के आज का दिन बहुत बढ़िया है। झूठ बोलने से आपको बचना होगा।
चाहे प्रेमी हो चाहे जीवन साथी हो, किसी का अपमान मत करिए, किसी के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिए, ये आपके लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। वहीं बात यदि विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। और हाँ, स्वास्थ्य के मामले में कफ जन्य रोग की संभावना है तो इसका आपको जरूर ख्याल रखना होगा। और साथ ही साथ एक और बात का ध्यान रखिए, आंखों में जलन की शिकायत या आंखों से संबंधित परेशानी आपको हो सकती है तो इसका आपको ख्याल रखना चाहिए। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश अवश्य करिए। धनु के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का राशि से नवम में संचरण, केतु के नक्षत्र में चंद्रमा है, बुध के प्रभाव में है आप। गणेश जी को मीठे पान का बीड़ा अर्पित करिए और सबसे मीठा मीठा बोलिए, बढ़िया रहेगा दिन। आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी और जो भी काम आप हाथ में लेंगे उस कार्य में आपको सफलता मिलेगी। पारिवारिक जीवन में कोई समस्या चली आ रही थी उसका समाधान होगा और पूर्व के किए कार्य का भी आपको लाभ मिलेगा। कुल मिलाकर के दिन बढ़िया है। कार्यस्थल पर भी देखें तो उच्चाधिकारियों से आपको सहयोग मिलने वाला है। किसी तरह की कोई अनबन या कोई परेशानी जिससे आप जूझ रहे थे आपको मुक्ति मिल जाएगी। भाग्य आपके साथ है और सबसे बड़ी बात है कि जब भाग्य का साथ मिल रहा हो थोड़े से प्रयत्न से भी सफलता मिल जाती है, काम बन जाते हैं। कोर्ट कचहरी से संबंधित किसी मसले में फंसे हुए थे, जूझ रहे थे तो वहां पर आपको मजबूती मिलेगी। किसी को धन उधार न दीजिए। और वही बात यदि प्रेमियों की करें तो आज का दिन बेहद अनुकूल दिखाई पड़ रहा है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं, प्रेम संबंध को वैवाहिक संबंध में तब्दील करना चाहते हैं तो दिन बेहद खास है आपके लिए। और बात यदि विद्यार्थियों की करें, विशेष करके प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। स्वास्थ्य के मामले में आज आपको कोई विशेष परेशानी तो नहीं है। हाँ, नींद की कमी दिखाई पड़ रही है, नींद से संबंधित थोड़ी परेशानी आपको होने वाली है। हो सकता है अनिद्रा की शिकायत अगर आपको पहले से है या किसी तरह के एंजाइटी डिप्रेशन से अगर आप ग्रसित हैं तो आपको अपने स्वास्थ्य का ख्याल अधिक से अधिक रखना होगा। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। निवेश आप करिए। मकर के जातकों के लिए गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज अष्टम में है, केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण राहु के प्रभाव में है। आप थोड़ा सजग रहना होगा, सचेत रहना होगा। प्रातःकाल स्नान से पूर्व चार तेज पत्ता अपने सर से क्लॉकवाइज घुमा करके घर से बाहर दक्षिण या पश्चिम दिशा की ओर जाकर के डाल दीजिए। इससे आपको थोड़ी राहत मिल जाएगी और जो भी कार्य करिए बहुत सोच समझ करके करिए। एक एक करके अपने सभी जरूरी काम निपटाने का प्रयत्न करिए, तभी अच्छा रहेगा आपके लिए। बाकी लाभ के तो योग हैं, पर छोटी मोटी बाधाएं परेशानियां पूरे दिन बनी रहेंगी। करियर में किसी न किसी बात को लेकर के चिंता भी बनी रहने वाली है। एक अच्छी बात यह है कि जहां भी रहेंगे लोग मददगार आपको, मदद आपको करेंगे, मददगार साबित होंगे। आपको भी चाहिए कि जरूरत पड़ने पर लोगों की आप मदद करिए। सुनी सुनाई बात में विश्वास करके कदम नहीं उठाना है। अचल संपत्ति से संबंधित कार्यों को करने से पहले अच्छे से आपको विचार कर लेना है।
तभी जाकर के आप इस दिन का फायदा उठा सकेंगे। यात्रा अगर कर रहे हैं तो बहुत सावधानी के साथ, और सबसे जरूरी बात, अपनी बातों को गुप्त रखने का प्रयत्न करिए। एक काम बन जाए तभी दूसरे काम में हाथ डालिए, और जो भी कार्य करिए पहले काम बन जाने दीजिए, तभी उसके बारे में किसी से जिक्र करिए। विवाद से दूर रहना है, चाहे आपका कितना भी करीबी क्यों ना हो, अगर विवाद का स्वभाव है उसका, ऐसे लोगों से दूर रहिए। कर्ज लेन देन के दृष्टिकोण से दिन ठीक नहीं है। अच्छी बात यह है कि जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, इससे तनाव कम होगा। विद्यार्थियों की बात करूं तो कॉन्फिडेंस में आपको कमी महसूस होने वाली है, मन पढ़ाई में कम लगेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो थकान, आलस्य, मानसिक तनाव, परेशानी रहेगी। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर आपके लिए स्काई ब्लू है। निवेश आप ना करिए। बात कुंभ की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके सप्तम में, ये चंद्रमा आज केतु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं और आप स्वयं चंद्रमा के ही प्रभाव में हैं, परंतु ये चंद्रमा शनिदेव की दृष्टि से दृष्ट हैं, विषयोग का निर्माण है। तो सबसे पहले तो आपको प्रातःकाल स्नान से पूर्व पश्चिम दिशा की सत्ताईस पग यात्रा करनी है, फिर घर लौट के आना है। और सबसे पहला काम क्या करना है, मन को शांत करना है। दूसरा, आपके जीवन साथी, आपका पार्टनर, सबका सम्मान करना है। आज आपके सहन शक्ति की परीक्षा है। आप अपनी सहन शक्ति पर कितना नियंत्रण, कितना सह सकते हैं। अगर आप सहते हैं तो फिर समझ लीजिए कि आप कठिनाइयों को अवश्य पार कर लेंगे। समय के साथ चलना होगा, अन्यथा ये समय पीछे छोड़कर आपको आगे चला जाएगा। एक और बात, सावधानी के साथ ही कोई यात्रा इत्यादि करिएगा। जो लोग विदेश गमन कर रहे हैं उनके लिए दिन ठीक है। बाकी कार्यक्षेत्र में कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो अभी रुकिए, उसके लिए दिन ठीक नहीं है। नौकरी पेशा लोगों को आज बहुत सजग रहना है, सचेत रहना है। कार्यक्षेत्र में आपके काम बनेंगे, लेकिन छोटी मोटी बाधाएं, परेशानियां आएंगी। और सबसे बड़ी बात जिसका आपको ध्यान रखना है, कोई ना कोई आरोप आप पर लग सकता है। व्यापारी वर्ग सचेत होकर के आगे बढ़े। धन प्रदायक है दिन, तो वहीं किसी करीबी मित्र से धन संबंधी मदद आपको मिलेगी। जरूरत से ज्यादा काम का बोझ नहीं लेना है आपको। स्वास्थ्य का ख्याल रखना है, जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखना है, गृह कलह की स्थिति उत्पन्न नहीं होने देनी है। और बाकी लकी अंक आपके लिए पांच और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आप करें, जानकार की राय से करेंगे तो ज्यादा लाभ होगा। मीन के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके षष्ठ में, ये चंद्रमा आज केतु के नक्षत्र में पर सूर्य के प्रभाव में है। सूर्य गायत्री आदित्याय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्, इस मंत्र का आज 21 बार जप करिएगा, फायदा आपको मिलेगा, भाग्य का साथ मिलेगा, स्थिति में सुधार होगा, धन कमाने के नए अवसर मिलेंगे। जीवन को बस सामान्य धारा में बहने दीजिए, बेवजह के प्रेशर मत लीजिए। बेरोजगार हैं तो रोजगार आपको मिलने वाला है, नौकरी का प्रस्ताव आपको मिलने वाला है। अगर आपने कहीं नौकरी के लिए अप्लाई वगैरह कर रही है तो सफलता मिलेगी, कोई इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो सफलता मिलेगी। लेन देन से संबंधित कार्य आज आपको नहीं करने चाहिए। बाकी दूसरों के काम में दखलंदाजी करने से भी बचिएगा। लव लाइफ ठीक है, दाम्पत्य जीवन भी सुखमय दिखाई पड़ रहा है। और विद्यार्थियों की यदि हम बात करें तो मेहनत में कमी नहीं आनी चाहिए।
आज की गई मेहनत ही आपको सफलता दिलाने वाली है। आज आपका सबसे बड़ा मित्र आपकी ये आपका परिश्रम ही है, तो परिश्रम करिए। हो सकता है थोड़ी मानसिक अशांति और परेशानी आपको महसूस भी हो, पर परिश्रम से मत चूकिए। जितना हो सके अधिक से अधिक परिश्रम करिए, क्योंकि जितना परिश्रम करेंगे उतना आपके पक्ष में दिन जाएगा। लकी अंक आपके लिए आज नौ है और लकी कलर आपके लिए आज ग्रे। निवेश आप करें। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।